इस विडियो में दी हुई जानकारी internet से ली गई है. हम इस विडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते. किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले. अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उप्योग करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी Bactoclave DS-457 Dry सिर्फ एक antibiotic दवा है जो कान, नाक, गले, छाती, फेफडे, दान, त्वचा और मुत्रमार्क के बैक्टीरिया से होने वाले संक्रमन का इलाज करने में मदद करती है यह अन्य चिकित्साओं के प्रती प्रतिरोधी बैक्टीरिया को मारने में सक्षम है और इस प्रकार tuberculosis के इलाज में भी मदद करता है जो अन्य उप्चारों के लिए प्रतिरोधक है आप अपने बच्चे को भोजन के साथ या भोजन के बिना बैक्टोकलेव DS-457 राह सिर्प दे सकते हैं इसे भोजन के साथ देना बहतर होता है क्योंकि इससे अवशोशन बढ़ता है और पेट में गरबड़ी होने का खत्रा कम होता है डॉक्टर इसे दिन में दो से तीन बार देने की सलाह दे सकता है दवा की खुराक इंफेक्शन के प्रकार उसकी गंभीरता और बच्चे की उम्र और शरीर के वजन पर निर्भर करती है इसलिए दी गई खुराक को तै समय पर और बताई गई सलाह के अनुसार ही लें यदि आपका बच्चा दवा के सेवन के 30 मिंटों के भीतर उल्टी कर देता है तो बच्चे को पहले शांत होने दे और फिर उसे वही खुराक दें अगर अगली खुराक का समय हो गया है तो डबल डोज ना ले बैक्टो कलेव DS457 ड्राई सिर्प के कारण उल्टी, डायरिया, यानि की, दस्ट, मिचली आना, पेट में दर्द, और अलजी हो सकते हैं ये साइड इफेक्ट अपने आप कम हो जाने चाहिए लेकिन यदि ये प्रभाव बने रहते हैं और आपके बच्चे को परेशान करते हैं तो देर किये बिना अपने बच्चे के डॉक्टर से परमर्श करें अपने बच्चे का पूरा मेडिकल एतिहास डॉक्टर के साथ शेर करें जिसमें अलजी, हिर्दे की समस्या, रक्त संबंधी विकार, जन्न दोश, एर्वे ऑब्स्ट्रक्शन, फेफ़रों की विसंगती, गेस्ट्रो इंटेस्टिनल समस्या, तवचा विकार, लिवर और केडनी की खराबिया शामिल है यह जानकारी डॉक्टर को खुराक में बदलाव करने और आपके बच्चे के समगर इलाज की योजना बनाने में मदद करेगी विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और और अल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद